हाई अब्रिवान कैसे हो आप सभी लोग आई होप आप लोग अच्छे होंगे मैं हूँ राहूल जी इस्वा लाइन स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बर फिर हमारी यूटूब चैनल जे आर टूटोरियल्स में तो दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला यह बहुत ज जिसका नाम है knowledge series अब यह जो launch होने जा रहा है यह इस चैनल जे आर टूटोरियल्स पे नहीं होने जा रहा है यह होने जा रहा है जे आर टॉक्स पे क्या है वो चीजे क्या मैं बात बताने वाला हूँ यह सभी चीज जाने गे लेकिन उसके लिए आपको करना पड़ेगा थ बहुत जादा important है बस आपको एक काव करना है कि patience बना के रखो वीडियो के अंदर बहुत सारी surprises बहुत सारे अलग-अलग knowledgeable series हम लोग launch कर रहे होंगे देखना बहुत सारे series है एक ही वीडियो के अंदर launch कर रहा हो तो सबसे पहले यार दिवाली का time चलता था दिवाली का vacations almost खतम होने आया तो मैं आपको बस इतना ही बोलूँगा कि mid time exam आपके हो गए अब आगे की videos आगे के जो भी आपके chapters है उसकी पढ़ाई करना शुरुआत कर दो अच्छी तरीके से पढ़ते रहे ना दिवाली vacation complete हो चुका है अब ये time आच चुका है फिर से study करने का तो all the very best keep studying and keep watching videos अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहो ठीक है साथ ही में कुछ भी doubt रहता है कुछ भी हो आप Instagram पे मुझसे जुड़ सकते हो ये मेरा ID है link is also given in the description box ठीक है अब देखो मुद्दे की बात पर आते है मुद्दे की बात ये है कि जैसे कि आप एक चीज जानते हो कि हम ल अगर आप जैया टुटोरियस को लगबग एक साल से भी फॉलो करते होंगे तो आप लोग को पता होगा कि हम लोग हर साल हर साल मतलब हर vacations में खास करके आप लोग के लिए videos बनाते हैं और ये तीन series हमने पढ़ाया है तो जो बच्चा बहुत पहले से जुड़ा हुआ है ज जो पूरा science, maths जो भी है आप लोग का chapter, history, geography, political ये सबी चीज़ भी पढ़ाते हैं आप लोग के लिए correct हैं समझ में आता है सब चीज़ पढ़ाते हैं आप लोग को लेकिन इसके अलावा वे हम आपको extra knowledge देते हैं ये series के help से बहुत सार एक्ट्रा knowledge देते हैं अब वो extra knowledge आप आपको match tricks video series से मिलता है, अलग-अलग tricks बताते हैं maths के, science का कुछ अलग unique information आपको देते हैं जो शायद आप लोग को अलग-अलग standards में मिलता होगा वो आपको देते हैं साती में scholarship जो scholar बंदा बनना चाहता है अगर कोई भी student scholar बनना चाहता है और खास कर ऐसा student जो 8 वी में और इसके अलावा और भी series जो आगे मैं बात करने वाला हूँ, थोड़ा patience इंतजार करना, थोड़ा सा patience दोस्तो, बहुत important चीज है आज का, ठीक है, patience तो लगेगा ना, तो ये जो series है due to the load on this channel, JR Tutorials पे जो हम अल्यड़ी पढ़ाते हैं ते ये सभी series, अल्यड़ी आप प्रेशर हो चुका है JR Tutorials पे, इसके वैसे JR Tutorials पे वक्त नहीं मिल पा रहा, तो यार हमारा एक और channel है, वो भी education category का, जैसे कि आप जानते हो, जिसका नाम है दोस्तो, JR Talks, तो हमने ये decide किया है कि आप लोगों के लिए, ये जो बहतरीन series है ना, ये तीन तो आपको दिख इतने मज़दार series होने वाले हैं, तो उसको हम लोग relaunch करने जा रहे हैं, हमारे channel, जिसका नाम है JR Talks, हमारा channel, जो second channel है, जिसका नाम है JR Talks, बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हमारे साथ, उस channel पे भी, लगबग 80-85,000 subscribers है, वहाँ पे भी, लेकिन मैं आप लोग से एक request करता हूँ, कि यह जो series है आप लोग का knowledge बहुत बढ़ाएगा, इसके लिए इस series का नाम हमने knowledge series रखा है, knowledge series, हर तरीके से आपको knowledge मिल रहा होगा, चाहे maths हो, चाहे science हो, चाहे history हो, चाहे geography हो, चाहे वो experiment series हो, हर चीज़ आपको मिल रहा होगा इस knowledge series के अंदर, कैसे मिलेगा, बताऊंगा, थोड़ा सा patience और, जैसे मैंने बोला, कि इस channel, JR Tutorials के उपर काफी ज़्यादा load हो गया है, हमारे normal lecture videos का, जो हम आपके लिए syllabus by syllabus, हर एक subject के लिए, हर एक standard को पढ़ाते हैं, उस load होने के वज़े से हमें वक्त नहीं मिल पा रहा है, कि हम JR Tutorials पे ऐसे videos भी डाल टाइम इनी मिल पा रहा है, तो वो time को engage करने के लिए, हमारा दूसरे channel के उपर हम ऐसे videos डालेंगे, क्योंकि देखो, JR Talks जो बच्चा follow करता है, उस पे हम लोग career guidance, motivational, inspirational, कुछ podcast के वीडियो हैं, इसे कई सारे exam related videos डालते हैं, जो बच्चा follow करता है, रोज videos आता है, उसके उ लेगा, बच्चो request के तौर पे बोल रहा हूँ, JR Talks पे मिलेगा, JR Tutorials पे, आपको जो पढ़ाई वाले videos मिलते थे, lecture by lecture, आपके syllabus वाले, आपके standard के इसाब से, subject के इसाब से वो मिल रहे हैं, लेकिन JR Talks पे, ऐसे videos मिलेंगे, अगेन I am repeating, ऐसे videos आपको JR Talks पे मिलेंगे, तो प्लीज मेरी तरब से हाथ जोड़ के आपको request है, एक बड़े बाई होने की नाते, ठीके, आप लोग मुझे राहूल दादा भी बोलते हो, तो उसके नाते यार, यह हमारा JR Talks जो second channel है, इसको प्लीज आप लोग जाके subscribe जरूर से करो, title में भी आपको वो channel का जो ID है वो दि मिल रहे होंगे, तो फटा फर से subscribe करके रखो, अल्रीज बहुत सारे content है उसके अंदर, तब तब उसको देखो, ऐसे वीडियो भी आएंगे, और इसी वीडियो के अंदर, यही वीडियो के अंदर, देखो, slide देखो, 9 slide है, 2 पर पहुचे अभी तक, ठीक है, इसी वीडियो क अंदर, हर एक टाइप का, डेमो देने वाला हो, कि किस प्रकार के वीडियो से आपको मिल रहे होगे, हर बार तो सिफ नाम लिखके लाता था, इस बार आपको पूरा बकायदा बताने वाला हूँ, कि मैस्ट्रिक्स में कैसे वीडियो आएंगे, साइंस ट्रिक में कैसे वीडियोस आएंगे, और नोटिफिकेशन वेल को भी ओन करते हैं, ताकि आप लोग को वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेंगे, और आप लोग वीडियोस देख पाऊगे, करेक्ट है, तो याग पढ़ाई, जया टुटोरियल से रहो, जितना हो सके, पड़ते रहो, सिलाब क्या है, तीन नाम, देखो ध्यान से, पहला है, मैच ट्रिक्स वीडियो सीरीज, यह तो आपको मिलेगा ही, जिसमें मैच के अलग-अलग ट्रिक वीडियो आपको देखने मिलेंगे, कैसे सॉल किया जाता है, कोई भी चीज़ को सिंप्लिफाय, कोई भी ऐसी बहुत सारे तरीके से निकालना, आपको सिखाएंगे, सेकेंड, साइन्स का फंडा वीडियो सीरीज, साइन्स का फंडा वीडियो मतलब साइन्स के बहुत सारे कॉंसेप्ट होते हैं, उसका फंडामेंटल क्या है, क्या फंडा है, उसका कैसे लर्न कर सकते हो, यह सभी चीज, इस वीडि ओच्छों के अलाबा और 3 नए वीडियो सिरीज हम लोग लॉंच कर रहे हैं हमारे नॉलेज सीरूस के अंदर जो कि है हिस्टरी का फाक्ट वीडियो सिरीज आपको हिस्टरी का ऐसे ऐसे फाक्ट पता चलेगा जो शायद आपने पहले कंखी नीं सुना ह chilंगा हिश्टरी तो म लेगिन जो गरफि का भी बहुत सारे घ्ञान आपको इस वीदियो सिरीज के अंदर जोग्राफि के घ्यानो वाले वीदियो सिरीज के के दिखा रहे होंगे अलग-अलग चीजे लाके तो वैसे experiment series आपको देखने मिलेंगे हमारे channel के उपर लेकिन कहां मिलेंगे confused मत होना ये सभी video series के अंदर जितने भी videos आएंगे वो कहां मिलेंगे वो आपको JR Talks पे मिलेंगे दोस्तों क्यूंकि JR Tutorials पे काफी जादा load आ चु सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको ऐसे बहतरीन series के जितने भी videos है वो आपको देखने मिलेगा JR Talks पे तो प्लीज जाएए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ने तो बात में भूल जाओगे ठीक है तो अब मैं लेकर आया हूं डेमो ये जितने भी series है जतंए न ये सब के एक-एक वीडियो अब्धी पढ़ाने वाला हूं अभी पढ़ाने वाला हूं जया टुट्वरियों पर ही जाएगा लेकिन अभी पढ़ा रहा हूं ताकि आपको आईडिया लग जाए कि कैसे वीडियो मिलेंगे जैया टॉक्स पे तो मजह में आ Somewhere the ु जो कि बहुत बार मैंने बताया हुआ है, जो बच्चे नए है, उनको पता चलेगा, कि ये है दोस्तो, क्यों है वो निकालो, 3, 3, 3 common है, मतलब 3, HCF निकालना है अगर आपको, तो आपका common निकालना पड़ता है, ये तीनों में common 3 है, और ये तीनों में common 5 है, तो 3 multiply by 5 is equal to 15 आपका answer आता है, तो ये इतना लंबा चोड़ा आपको solve करना पड़ता है, HCF निकालने के लिए दोस्तो, आ आपको ये इतना लंबा चोड़ा solve करना पड़ता है, लेकिन अगर मैं बोलू, कि आप within 5 second answer निकाल सकते हो, HCF, 15, 30 और 45 का HCF का trick बताने वाला हो, within 5 second आप निकाल सकते हो, तो आप मानोगे नहीं, निकाल के दिखाओ, निकाल के दिखाओ, क्या करोगे, बोलो, क्या दोगे म एक बार आपने लिख लिया, फिर इस प्रकार के मिन ऐसे बना लो, यह बना लिया, अब आपको क्या करना है, सबसे पहले, 1 होता है, 1 तो सब के table में आता है, तो 2 के table में 15, 30, 45 आता है क्या, नहीं आता है, correct है, नहीं आता है ना 2 के table में, अगर मैं बात बोलू, तो मैं directly 3 ले लूँगा, तो मैं 3 लो लूँगा, तो 3 के table में 5 जा 15 होता है, और 3 10's जा 30 होता है, और 3 15's जा 45 होता है, यह मैंने ले लिया, ठीक है फिर से वापस से यह आ गया 5, 10, 15 अब आप देखो 3 के टेबल में 5, 10, 15 आएगा क्या नहीं आएगा 4 के टेबल में नहीं आएगा 5 के टेबल में आएगा 5 1s आ 5, 5 2s आ 10 और 5 3s आ 15 समझ में आ रहा है 5 3s आ 15 अब यहाँ पे आप देखोगे तो 1, 2 और 3 नंबर आ गया तो क्या कोई ऐसा नंबर है जो 3 के टेबल में आता हो, सिर्फ एक ही नंबर है जो की है 1 तो लेकिन 1 को हम लोग कंसीडर नहीं करते, 2 के टेबल में आएगा, 3 के टेबल में कहीं नहीं आएगा मतलब यहाँ पे आपको stop हो जाना है, नंबर क्या है आपका 3 और 5, तो आपको 3 और 5 को multiply कर देना है, answer आ गया 15 तो आपका HCF क्या रहेगा, HCF is nothing but 15, देखो कितनी आसानी से निकाल लिया, within 5 seconds ऐसे आप करोगे तो चाहे कितने बड़े बड़े भी आपको numbers आ जाए, वो numbers को आप चुटकी बजाते हैं उसका HCF निकाल लोगे, यह आपने करना पड़ा न आपको, और यह करने में आपको सो HCM के लिए भी होता है, मैंने वीडियो बनाया है पुराने, लेकिन नए वाले भी आएंगे, जैया टॉक्स पे आएंगे, तो इसी लिए बार-बार आपको बोल रहा हूँ, कि फटा-फट से जाओ, इस चैनल को विजिट करके रखो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, त दूसरा सिरीज है साइंस का फंडा वीडियो सिरीज, अब साइंस का फंडा वीडियो सिरीज में आपको क्या मिलेगा, साइंस के फंडा वीडियो सिरीज में साइंस के बहुत सारे ऐसे concept होते हैं, साइंस के बहुत सारे चीज़े होते हैं, जो लोगों को पता नहीं होती है, तो वो सभी चीज़ सिखाएंगे हम लोग, तो इसमें आज क्या लेकर आया हूँ, तो आज है साइन्स का फंडा वीडियो सीरीज में, सिंपल वे टू लर्न वन से लेकर 20, देखो ध्यान से, वन से लेकर 20 तक का atomic numbers आप चुठकी बजाते याद कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा म सिलिकॉन, फॉस्फरस, सुलफर, क्लोरिन, आरगोन, पोटाशियम और कैलशियम, तो यह मैंने 20 तक लिक के रखा है, अब इसको लर्न कैसे करना है, तो इसका एक शॉटकट तरीका है, जो मैंने खुद से ही बनाया है, कैसे, अब देखो, यह H है ना, हाइड्रोजन, H होता इसको बनाया है, फिर, बोरौन और कारबन, यह दोनों का मैं जॉटि करतेता हूं, और लिखूंगा, हमें BC, ठीक है, अब यह BC का मतलाब वह मत समझना, ठीक है, तो इह BC क्या हो गया, बोरौन और कारबन, ठीक है, BC मतलब बोरौन और कारबन, उसके बाद, NOF, समझ में आ रहा है नाइट्रोजन ओक्सिजन और फ्लोरिन उसके बाद है नियोन नियोन के लिए एनी ने उसके बाद है सोडियम और मैंगनेशियम दुनों को साथ में लिखा ना मग फिर एल और सिलिकॉन तो यह हो जाएगा अलसी और उसके बाद है फॉस्फरस और सल्फर यह हो जाएगा पैपसी इसको क्या बोलोगे इसको बोलोगे पैपसी फिर CL और AR बन जाएगा कोलार और यह बन जाएगा केसी है तो इसको पढ़ेंगे केसे देखो याद करने का तरीका है ह ही लीबे बकनोफ ने नामग अलसी पैपसी कोलार केसी है कैसे बढ़ोगे ह ही लीबे बकनोफ ने नामग अलसी पैपसी कोलार केसी है समझ में आया तो ह ही लीबे बकनोफ ने नामग अलसी पैपसी कोलार केसी है अब कैसे करोगे इसका यूस क्या है समझ लो आपको कोई पूछता है कि what is the atomic number of sodium, समझ लो कोई आपको पूछेगा what is the atomic number of sodium, अब बोलोगा sodium कैसे आता है, तो sodium का atomic, sorry, sodium का symbol आपको यहाद है, sodium मतलब na, sodium मतलब na होता है, na, कहां क्या, यह sodium है na होता है, लेकिन आपको atomic number याद नहीं है, तो कैसे count करोगे, h, h, e, h, e ली, बे, बक मतलब क्या होता है, बक, बी और सी, बक, नॉफ, एन, ओ, एफ, नॉफ, नॉफ, ने, ना, तो ना आया 11 नंबर पे, ना मतलब sodium, तो sodium मतलब ना है ना, तो 11 नंबर पे sodium आया, तो इस प्रकार से कोई भी atomic number आपको पूछेगा, 1 से 20 तक का आप बता सकते हो, ले आरा है, जो बेतरीन सीरीज है, इसके लिए आपको करना पड़ेगा, जियार टॉक्स को सब्सक्राइब, तो जरूर चाहिए सब्सक्राइब करके रखना बहुत मजजदार आने वाला है, मैं बार बार नहीं बोले है, और आप भी सोच लोगे कि सब्सक्राइब करने बोल र है, ये हो गया हमारा मैच्स ट्रिक्स, उसके बात हो गया, साइंस का फंड, आप देखो scholarship video series, बहुत बेतरीन, scholarship video, देखो, scholarship में क्या करना है, आपको पूछा है, देखो scholarship में मैं क्या पढ़ाने वालो, आपको बहुत सारे चीज है, जो आपको scholar बनने में हेल्प करेगी, प् को प्लस कर लो तो यहां पर दिया है 20 प्लस 30 प्लस 40 प्लस 25 प्लस 35 मतलब अगर आपको average निकालना है कोई भी चीज़ का तो जितने भी numbers दिये हैं उनको plus कर दो और जितने numbers से उससे divide कर दो तो कितने number है 1 2 3 4 5 5 number है 5 को plus कर दिया और 5 number इसके लिए divide by 5 कर दिया तो plus कर दो सबसे पहले 20 प्लस 30 50 प्लस 40 90 90 और यह हो जाएगा 60 90 प्लस 30 is 150 तो देड़ सो बटे 5 150 डिवाइड बाई 5 कितना हो जाएगा 5 3 is 15 मतलब 0 30 तो आपका average का answer आगया जो आपको पूछा गया था ना कि average का value निकालो तो आपका average का answer आगया 30 कितना आसानी से आपने average निकाल दिया देखो इसी को बोलते हैं हम लोग scholarship video series जिसमें आपको ऐसे ही कई सारे और वीडियो मिलने वाले तो पटा फट से क्या करना है चले जाना जिया टॉक्स पर इसे वीडियो से आपको मिलेंगे next है अब देखो history का fact video series ये ना history का fact ना बहुत मचेतार होने वाला है क्योंकि यार आप मैंसे कई सारे ऐसे लोग हैं जिनको history का edge भी नहीं मालूम रहेगा लेकिन मैं आपको अलग-अलग facts बताऊंगा history का जो हमारे इंडिया का history है जो हमारे भारत देश का इतने महान-महान व्यक्ति लोग का history है वो सभी बताऊंगा तो आज ऐसे ही एक story लेक act बनाए गया था राउलेट एक है क्या एक्चल में मैं आपको बताता हूं मैं हर चीज शॉट में बता रहो आज पूरा deep में नहीं कुसेंगे क्योंकि हम लोगा डेमो चल रहा है तो राउलेट क्या था एक जब हमारा इंडिया का जो हमारा first world war हुआ था तो इंडिया ने ब और ये एक्ट ये जो कानून बनाया गया राउलेट इसमें कहा गया कि हमारी मर्जी हम जब चाहे इंडियन्स को अरेश्ट कर सकते हैं और कोई भी खुले आम घुमता है या फिर public speech देता है या फिर लोगों में जाता है तो हम उसको बिंदास गिरफतार कर सकते हैं तो यार ने इसके खिलाब तो सभी लोग ने और आ ध्रम घृत उन्रकर रहे थे बहुत ज़ह ज़्यादा पतला जगा था जिसमें बहुत सरे लोग आतो गए ख़ारों के तादाद में लोग थे, लेकिन उसका जाने का जो रास्ता था, एक छोटा सा गेट था, वो गेट छोटा सा था और चारो तरफ दिवार थी, और एक छोटा सा गेट था जाने के लिए, तो यहाँ पर क्या हो गया कि जो जनरल उस टाइम पे था, जनरल डायर मतलब जो जैसे आ गौवर्नर के द्वारा जो की था जनरल माइकल ओडायर इसने इसको परमिशन दिया कि जो भी इनसान आ रहे हैं, वो आंदुलन कर रहे हैं, उसके बिंदास ओपन फाइरिंग करो, क्या करो? ओपन फाइरिंग दादादा मारो, बिंदास मारो, ऐसा order दिया था, जो डर के भ पाइरिंग किया गया था और लगबक 400 पीपल, 400 लोग उधर पे ही, तो चो शहीद हो गए, मैं तो मारेंग गई नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा शहीद हो गए, क्योंकि यार उनको मारा गया है, अंग्रेजों द्वारा, तो शहीद हो गए, तो यार यह सभी से देखा नहीं किया, बहुत ज़्यादा इनकी निंदा होई, बहुत सारे इंडिया में भी और भार देश में भी लोगों ने बूरा भला बोला, कि ऐसा नहीं करना चाहिए था, फिर उसको रिवेंज लेने के लिए, मैं आपको यह देखो, बहुत छोड़ी स्टोरी बता रहा हो, उ लंडन में जाके मारा, तो इसके उपर ना एक मूवी बनी है, मैंने देखिए बहुत अच्छी लगिए, तरदार उदम सिंग के नाम पे, तो यह है एक हिश्ट्री का फैक्ट, तो यह बहुत छोटा फैक्ट था, इसे कई सारे फैक्ट दोस्तों, आपके लिए लेकर और ऐसे नालेज अगर आपके पास रहेगा, तो सोचो आप जो कॉम्पेटिटिटव एक्जाम्स, IAS, UPSC, ऐसे कई सारे एक्जाम्स को क्लियर कर पाऊगे, यह आपके लिए बहुत जाता है helpful होगा, नेक्स्ट अगर मैं बात तोरू, जो किये दोस्तों, जोग्राफी का ज ज्यान वीडियो सीरीज, यहाँ पे इस वीडियो सीरीज के अंदर हम आपको जोग्राफी के अलग-अलग ज्यान दे रहे होंगे, ज्यान मतलब सब जगा बढ़ता है, लेकिन यह ज्यान जोग्राफी के से लिएटड होगा, ताकि आपका जोग्राफी का जो नॉद्ध है वो बढ़ सके, अब जैसे कि आज का टॉपिक है solar and lunar eclipse, आप सभी को पता है सूरे ग्रहन होता है, चंद्र ग्रहन होता है, कुछ दिन पहले सूरे ग्रहन हुआ लेकिन reason आपको पता है कि बहुत सारे लोग को पड़े का sun का light और फिर यहां से क्या होता है, अर्थ के उपर जाता है, तो यहां पर जो भी लोग रह रहे होंगे तो उसके रास्ते में कोन आ गया, चंद्रमा आ गया, उसके रास्ते में कोन आ गया, चंद्रमा आ गया और वो कहलाएगा पूरा सूरे ग्रहन, मतलब चंद्रमा ने, जो मून है, जो ये मून है ना, ये मून ने ये स्टन का जो लाइट आरता उसको पूरा घेर लिया, और वो घेरने के वज़ेसे एक ऐसा position create हुआ, कि आपका एक objective बीच में आ गया, जैसे example के तौर पहर मेरे पास करकात तरता है, तो एक position आएगा कि मून बीच में आ गया, जिसके ऐसे sun का जो light हो पूरा छुप गया, और उसी को बोलेंगे सूरे ग्रहन, वैसे उल्टा होता है lunar eclipse में, lunar eclipse में क्या होता है, कि जो sun का light है, जब earth के उपर पढ़ता है, ठीक है, और earth का shadow पूरा moon के उपर cover कर गरता है, तो earth का पूरा shadow, sun से आया हुआ, जो light है, earth का जो पूरा shadow है, moon के उपर गिर गया, तो moon क्या हो जाएगा, गायाब हो जाएगा, जो moon है, गायाब हो जाएगा, तो क्या कहेंगे हम लोग, grand ही कहेंगे, तो इस प्रकार से moon का, मतलब lunar eclipse, moon का ग्रहन, चंदर ग्रहन ब लेकिन एक छोटा सा experiment है, newton law of motion, अब newton law में तील law है, आपको पता होगा कि पहला law जो है newton का, newton का जो first law है, वो क्या बोलता है, newton first law बोलता है, कि any object continue at its rest position, unless and until a contactive force is force upon it, ठीक है, मतलब जब तक कोई भी object, external force जब उसके उपर act ना करें, मैं example आपको मैं direct बताता हूँ, experiment series में कैसे आएगा, समझे लो, कि मेरे पास एक ये book है, ये मेरे पास एक book है, इसके उपर में एक remote रख रहा हो, अब देखो ये remote इसके उपर मैंने रखा, तो पहना law ये बोलता है, कि कोई भी object, पूरे दुनिया में कोई भी object, अपने जगा से तब तक नहीं हिवेगा, से मुसी प्रकार, यहाँ पे एक book है, उसके उपर मैंने remote रखा हुआ है, अब ये remote अपने जगा से तब तक नहीं हिलेगा, जब तक कि इसके उपर कोई ताकत ना लगे, कोई force ना लगे, देखो यहाँ पे, हिल रहा है क्या, नहीं हिल रहा है, लेकिन जैसे ही मैं अपने हा कि कोई भी object, any object continue at its rest position, वो अपने जगा पर रहेगा, unless and until an external force is applied on it, तो यह है आपका पहला लग, समझ में आया, ऐसे experiment तो अभी बहुत अच्छी तरीके से नहीं हो रहा है, लेकिन experiment आपको मैं बताऊंगा, वीडियो आएंगे न जब जया टॉक्स पे, तो आपको ऐसे ऐसे experiment, life practical चीज़े करके दिखाऊंगा, यह हो गया Newton पहला law, वैसे ही Newton का दूसरा law बताता हूं, देखो यहाँ पे जान से, ठीक है, यह हो गया पहला law, वैसे है Newton, second law, second law क्या बोलता है, the rate of change of momentum is directly proportional to the applied force and the force is applied at particular direction, ठीक है, जो momentum होता है, अब जैसे ही example के तोर पे सब्जो, मेरे पास एक ball है, ठीक है, यह ball है, ठीक है, अब यह ball अपने जगा पर रुका हुआ है, सबसे पहले तो यह ball अपने जगा पर रुका हुआ है, ठीक है, देख पा रहे हो, अब यह ball, तब कभ हिलेगा, जब इसके पर मैंने क्या किया, force लगाया, force लगाया, force लगाया, force लगाया, होता उतिनी तेजी से मैंने विलॉसिटी मारा इसको तो यह क्या हो गया बूव करने लगा तो यह क्या हो गया तो रेट ऑफ बराबर एकुवल है न पोजिट मतलब बराबर बाकत लेकिन अपोसीट डारेक्शन में हमको वापस मिलेगा तो मैं पास एक बॉल है यहाद से बाल वहा बाल को प offenses यहाँ करता हूँ कि और जोर से फीकता हूँ और जोर से फेकता ऑर और जोर से फेकता हूँ देखो तो बॉल बहुत तेजी से वापस आ रहा है इसका मतलब क्या है कि जितना ज्यादा में फोर्स लगाऊंगा उतनी ही जोर से वापस से बॉल पर पास आएगा और इसी को बोलते हैं Newton's third law of motion कि to every action मेरा action जो है there is a equal उतनी ही टाकत से equal लेकिन मैंने फेका इस डिरेक्शन में लेकिन आ इस तरफ से यानि opposite तो equal and opposite reaction इस प्रकार से Newton's third law satisfy करता है clear है समझ में आ गया दोस्तो तो यही थे हमारे जितने भी वीडियो सीरीज है इसके demo lectures जो मैंने आपको provide कर दिये अब ऐसे ही वीडियो आपको मिल रहे होंगे कहां पे JR Talks YouTube channel again मैं इसको बोलना चाहूंगा तो please जाइए हमारा जो चैनल है जिसका नाम है दोस्तो जे आर टॉक्स यह चैनल का नाम सर्च करो YouTube पे आपको मिल जाएगा या फिर हमारे टाइटल में भी लिखा हुआ है या फिर हमारे वीडियो सेक्शन के चैनल के सेक्शन में जाके आप देख रोट करना क्योंकि यहां पर बहुत ज्यादा मेहनत होने वाले है आने डिनों में ठीके छोलो फिर आज के लिए वीडियो कैसा लगाए लिए प्लिस कॉमेंट करना वीडियो पसंद आ तो प्लीज लाइक करना वीडियो को शेर ज़रूर से करना अपने सारे दोस्तों को बत कर देना अपने मुझ से पताना सबको मैसेज करके पताना सबस्क्राइब करने बोलना जया टॉक्स को ताकि हर एक बच्चा पूरे महराष्ट में सबको पता चल सके और इतना बहतरी नॉलेज सीरीज उन सभी को free of cost मिल सके तो ये महनत हमारी तरफ से जा रही है लेकिन आप लोको थोड़ा सा अपना effort और महनत करना है बच्चों को शेयर करना है वीडियो को ठीक है क्लियर है तो चलो फिर जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करना शेयर जरूर से करना तो आपने बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ठीक है चलो गाईस तो मिलते हैं हमारे एक और नए बेतरीन वीडियो में तब तक लिए थाइंक यू एंड गुड़ बाई